बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro Tak dot com.
कि सूर्य देव के राशि परिवर्तन का अगले एक महीने तक यानी मोटे तौर से पंद्रह जून से लेकर के चौदह जुलाई तक सूर्य के राशि परिवर्तन का अलग अलग राशियों पर कैसा प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले जानते हैं मेष राशि के बारे में। देखिए, सूर्य का राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छा है। आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा, आपकी सेहत की स्थिति लगातार बेहतर होगी सूर्य के राशि परिवर्तन से, और आप देखेंगे कि आपके बहुत सारे रुके हुए काम बनते हुए दिखाई देंगे, रुके हुए काम आपके पूरे हो जाएंगे। यानी मेष वालों के लिए सूर्य का राशि परिवर्तन उत्तम है। वृषभ राशि, धन लाभ के सुंदर योग आपके लिए बने हुए हैं, पैसे की बढ़िया प्राप्ति आपको होने वाली है, लेकिन इस समय नौकरी में कोई परिवर्तन भी एक्सपेक्टेड है। नौकरी में कोई परिवर्तन भी इस समय हो सकता है। अगले एक महीने तक मानसिक रूप से इसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। मिथुन राशि, करियर में परिवर्तन तो आपके भी दिख रहा है, क्योंकि मिथुन में ही सूर्य का राशि परिवर्तन है जो आपके करियर में परिवर्तन करा सकता है, और ये परिवर्तन बहुत अच्छा नहीं है, बहुत पॉजिटिव नहीं दिख रहा है। इसलिए परिवर्तन के समय जरा विचार करिएगा, जरा सोचिएगा, समझिएगा तो बेहतर होगा। और स्वास्थ्य का आपने बहुत ध्यान रखिए। सूर्य के पास तीन चीजें होती हैं, हड्डियां, आंखें और डाइजेशन। इन तीन चीजों का ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज्यादा इस समय जरूरी होगा, क्योंकि यहां पर दिक्कतें आपकी अगले एक महीने में बढ़ सकती हैं। कर्क राशि, आपके रिश्तों में थोड़ी मुश्किल दिखाई दे रही है, और वो रिश्ते जो आपके हृदय के बहुत करीब हैं, आपके मित्र हैं, आपके संबंधी हैं, जिनके साथ आपके बाइंडिंग बहुत मजबूत हैं, उनके साथ थोड़ी मुश्किल आ सकती है। इसलिए इस एक महीने में जरा शांति से चीजों को हैंडल करिएगा, जरा शांत रहिएगा ताकि रिश्ते खराब ना हों। और अगर आंखों में कोई दिक्कत होती है तो कृपा करके उसमें लापरवाही मत करिएगा, क्योंकि इस समय आंखों की समस्या आपको परेशान कर सकती है। सिंह राशि, सूर्य के राशि परिवर्तन से देखिए आपको पैसों का फायदा जरूर होगा।
आर्थिक लाभ की बेहतरीन संभावनाएं बनेंगी और बढ़िया पैसे की आपको प्राप्ति होगी। हो सकता है आप पैसे के साथ कोई संपत्ति खरीदें, कोई संपत्ति बनवाएं, इस तरह की संभावना भी बन रही है। और इस समय आपके संतान पक्ष की विशेष उन्नति होगी। संतान की उन्नति से जीवन का तनाव बहुत हद तक कम होगा। तो सिंह वालों को मेरी सलाह यह है कि अगले एक महीने में अपनी चीजों को समेटिए, अपने महत्वपूर्ण काम निपटाइए ताकि जीवन में तेजी से आगे आप बढ़ सकें। कन्या राशि, करियर में सफलता के संकेत हैं आपके लिए। और अगर आप कुछ नया खोज रहे हैं, कुछ नई नौकरी खोज रहे हैं, कोई नया मौका खोज रहे हैं कि कुछ नई शुरुआत कर सकें, तो इस समय सूर्य के राशि परिवर्तन से आपको करियर में सफलता मिलेगी और आपके बहुत सारे रुके हुए काम इस समय पूरे होंगे। जरूरत सिर्फ इस बात की है कि आप आगे बढ़ करके मजबूत और बोल्ड डिसीजन लें। अगर आप आगे बढ़ेंगे, साहस जुटाएंगे, तो आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। तुला राशि की बात करते हैं। देखिए, सूर्य देव के राशि परिवर्तन से आपके करियर में इस महीने में बड़ा बदलाव हो सकता है। पेट की समस्या परेशान कर सकती है, U T I, urinal tract infection या यूरिन की समस्या भी आपको परेशान कर सकती है। तुला राशि वाले इस बात का बहुत ध्यान बनाए रखेंगे। वृश्चिक राशि, करियर में थोड़ी सी मुश्किलें आएंगी। देखिए, साहस के साथ चलेंगे तो मुश्किलों से पार पा सकेंगे, लेकिन अगर हिम्मत हारेंगे तो मुश्किलें बढ़ेंगी। क्योंकि देखिए, चुनौतियां तो आएंगी, सूर्य अष्टम में गोचर करेगा, मुश्किलें थोड़ी बढ़ाएगा। और इस फ्रस्ट्रेशन में आके आपका क्रोध ना बढ़ जाए, आपकी वाणी पर नियंत्रण समाप्त ना हो जाए, इसका ध्यान बनाए रखना भी इस सप्ताह में, आने वाले समय में, एक महीने में आपके लिए जरूरी होगा। उसका कारण यह है कि सूर्य का राशि परिवर्तन थोड़ा सा प्रेशर, थोड़ी सी मुश्किल आपके लिए दिखा रहा है। धनु राशि, सूर्य के राशि परिवर्तन से आपके जीवन साथी की सेहत पर बुरा प्रभाव, निगेटिव असर पड़ सकता है। इसलिए आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, इसका बहुत ध्यान रखिए। और उच्चाधिकारियों के साथ, अपने बॉस के साथ आपके संबंध खराब ना हो, इसका भी ध्यान बनाए रखिए। अगले एक महीने में बॉस के साथ तालमेल पर बहुत ध्यान देना आपका जरूरी रहेगा। और अगर कोई बात आपको पसंद नहीं भी आती है तो आप शांत रहिएगा। अगर आप शांत रहेंगे तो यह समय भी आपका बीत जाएगा।
मकर राशि, आपके धन की स्थितियां बहुत अच्छी होंगी, रुके हुए पैसे आपको प्राप्त होंगे और इंक्रीमेंट जैसी संभावना या पैसा बढ़ने जैसी संभावना आपके लिए बन जाएगी। करियर और नौकरी में आपके लिए बदलाव के सुंदर योग भी इस समय बनेंगे। तो अगर आप कुछ नया खोज रहे हैं, कुछ नया बदलाव करना चाहते हैं, तो इस समय अपने करियर और नौकरी में बड़े बदलाव आप निश्चित रूप से कर सकते हैं और इस समय यह निर्णय आपके लिए बिल्कुल सूटेबल होगा, बिल्कुल ठीक रहेगा। कुंभ राशि, जल्दबाजी में निर्णय मत लीजिएगा। इस एक महीने में बहुत बार ऐसे मौके आएंगे कि आपको जल्दबाजी में डिसीजन लेना पड़े, रुक जाइएगा। खासतौर से फैमिली मैटर्स में, पारिवारिक मामलों में और व्यवसाय के मामले में कोई जल्दबाजी मत करिएगा। और जहां तक संभव हो अपने स्वास्थ्य का ध्यान इस एक महीने में बनाए रखिएगा। डाइजेशन का बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस एक महीने में पेट की समस्या को लेकर के आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। मीन राशि, सूर्य के राशि परिवर्तन से आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा बिगड़ सकता है और थोड़ा सा मानसिक तनाव अपने करियर को लेकर के, अपनी नौकरी के प्रेशर को लेकर के इस एक महीने में हो सकता है। साथ ही साथ आपके स्थान परिवर्तन के योग भी बनते हैं। हो सकता है जहां नौकरी कर रहे थे दूसरे ऑफिस में चले जाएं, या जिस जगह रह रहे थे वो मोहल्ला, वो एरिया छोड़ करके किसी और जगह चले जाएं। इस तरह की पॉसिबिलिटी भी आपके लिए जरूर दिखाई दे रही। अगर सूर्यदेव के इस राशि परिवर्तन से आपको नुकसान हो सकता हो, जैसे आपकी राशि मिथुन है, कर्क है, कन्या है, तुला है, वृश्चिक है, धनु है, कुंभ है, मीन है, और आपको राशि परिवर्तन से नुकसान हो सकता हो, तो कौन सा उपाय अगले एक महीने तक करें जिससे किसी तरह की दिक्कत ना हो। पहला काम, रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अर्पित करिए और इस समय जल अर्पित करेंगे सादा पानी, प्लेन वाटर। रोज सुबह सादा पानी, प्लेन वाटर सूर्य भगवान को चढ़ाइएगा दस बजे के पहले। बेहतरीन परिणाम चाहते हैं तो उगते हुए सूर्य को जल चढ़ाइएगा। सुबह और शाम को एक सौ आठ बार एक मंत्र पढ़ेंगे। मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का जप करना आपके लिए बेहद शुभ होगा।
और हर रविवार को किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप गुड़ का दान कर देंगे तो आपके लिए आने वाले समय की जो मुश्किलें हैं वो मुश्किलें निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। तो सूर्य का ये राशि परिवर्तन आपके लिए मंगलकारी रहेगा अगर आप इन उपायों का ध्यान रखेंगे और जो सावधानियां हमने बताई हैं उनका पालन करेंगे तो सूर्य के राशि परिवर्तन से ज्यादा दिक्कत होने की संभावना नहीं बनेगी।